आईए जाने किस प्रकार से हम पौधो में खाड डाल सकते हैं और इन खाड को किस प्रकार से हम प्रिजर्व करके रख सकते हैं ये देखे हमारे पास प्लास्टिक बैग्स यानि की पॉली बैग्स हैं जिन में हमने खाड डाल कर रखा है इस खाद में हमने different तरह की मिट्टियों का भी यूज किया है जैसे कि काली मिट्टी, पीली मिट्टी और रेतीली मिट्टी इन different तरह की मिट्टियों में हमने natural compost यानि की गोबर और DAP और DTC दो तरीके की कीट नाशकों का भी उप्योग किया है ये हमारी काली मिट्टी की खाद है जो कि पौधों के लिए बहुत ही लाबदायक है हम खुर्पे की सहायता से मिट्टी, खाद और कीटनाशकों को मिलाते हैं जब ये सारी चीज़े अच्छे से मिल जाती हैं, फिर हम दोनों हाथों से उनको बराबर मात्रा में इन पौली बैक्स में डालते हैं आप देख सकते हैं और जब भी भी हमारे पौदों को खाद की आवेशक्ता हो हम उस वक्त इन खाद को उन पौदों में डाल सकते हैं और अपने पौदों को बेमारियों से बचा सकते हैं आईए देखें किस प्रकार से मिट्टी और खाद को मिलाते हैं हम ये देखें मिट्टी और खाद को कैसे हलके हांतों से मिलाये जा रहा है और जब ये खाद और मिट्टी प्रॉपरली मिक्स हो जाएंगे फिर इनको हम पॉली बैक्स में डालेंगे हमारे पीछे आप देख सकते हैं बहुत चारे छोटे छोटे पौदे हैं जिनको जो पॉली वैग्स में डाले गए है हमने इनमें खाद को भी मिलाया है DT और DAP को भी मिलाया है जो की कीट नाशक है जो हमें आरे पौदों को बचाते हैं हम सीजन के हिसाब से खाद डालते हैं सर्दियों में जादतर हमें खाद डालने के आवेशक्ता नहीं होती बट गर्मियों में हम खाद हर 10 दिन पे डालते हैं सर्दियों में जब हम बीज लगाते हैं उस वक्त खाद डालते हैं उसके बाद हर 45 दिनों पे खाद डालते हैं पौदों में देखिए किस प्रकार से मिट्टी और खाद को मिलाया गया है और प्लास्टिक बैग्स में डाला जा रहा है ताकि कभी भी आवशक्ता अनुसार हम पौदों में इन खाद को डाल सके हम अभी देखिए किस प्रकार से इन पौदों में पौदों को लगाते हैं यह देखिए यह हमारे पास एक पौदा है जो इस पौदी बैग्स में लगेगा भी अगर आपके पास बड़े आकार का पौदा है तो आप उसको किसी और जगब पे भी लगा सकते हैं छोटे अकार के पौदों के लिए हम छोटे पौदी बैग्स या फिर छोटे मिट्टी के गमलों का उप्योग भी कर सकते हैं यह देखिए हमारे सारे छोटे अकार के पौदी इन छोटे छोटे पौदी बैग्स में लगे हैं और इनमें हमने खाद भी डाल रखी है जो कि natural compost और मिट्टी से बनी है आप देख सकते हैं यहाँ पर हम देखेंगे कि किस प्रकार से सर्दियों के बौधों को लगाया जाता है आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत प्रकार के फूल जो कि सर्दियों के मौसम में पाए जाते हैं यह देखिए यह हमारा daisy flower है जो कि हलके पीले रणका और हलके ओरन्ज कलर का है यह भी एक सर्दियों का पौधा है आप देख सकते हैं सर्दियों के पौधे हम दिसम्बर के महीने में लगाते हैं और जब हम इनके बीज को रोपते हैं उस वक्त 200 से 300 ग्राम खादम उन बीज में डालते हैं यह हमारे पास गजनिया एक फूल होती है सर्दियों की उनके पौधे हैं आप देखिए किस प्रकार से यह छोटी छोटे प्लास्टिक के गमलों में पौधे लगाए गए हैं और इनकी दूरी भी बिलकुल बराबर मात्रा में रखी गई है ताकि पौधे बराबर मात्रा में ग्रोग कर सके इन में खाद हम हर 45 दिनों पे डालते हैं मौसम और नमी के हिसाब से गर्मियों के पौधों को जादा पाने की आविशक्ता नहीं होती बड़ आप देख सकते हैं कि इनको सही जगह पे रखा गया है जहां इनको धूप और पोशन मिल सके यह देखिए यह हमारे पास कुछ डालिया के फ्लार्ज हैं यह सबी सर्दियों के पौधे हैं जो की सामाने तक दिसेंबर में लगाए जाते हैं और फेबरिवरी तक इन में अच्छे फूल आ जाते हैं सर्दियों के पौधों का रख्रखाव हमें ज्यादा साफधानी से करना पड़ता है यह संफ्लार्ज आप देख सकते हैं यह हमने रो बेज नरसरी में लगा रखी है और इधर कुछ मिट्टी के गमले भी दिख रहे होंगे और यह प्लास्टिक के गमले भी आप देख रहे हैं कि हमने पौधों को ऐसी जगह पे लगा रखा है जहां इनको प्रॉपर धूप मिल सके क्यूंकि धूप पौधों के लिए बहुत आवश्यक होता है धूप पौधों के लिए एक प्रॉपर नियूट्रिशन होता है और मैनोर्स और फर्टिलाइजर्स टाइम टौधों पौधों पे डलते हैं जैसा कि मैंने बताया खाद 200 से 300 ग्राम होनी चाहिए खाद की मातरा ना बहुत अधिक ना बहुत कम ज्यादा मातरा में खाद भी पौधों के लिए लाबधायक नहीं होते हम सीजन के हिसाब से पौधे रगाते हैं और सीजन के हिसाब से उन पौधों की देखभाल करते हैं